आप सभी को मेरा प्रणाम। आज विद्यार्थी जीवन और अनुशासन इसके बारे में चर्चा करेंगे। नियमों के अनुसार जीवन यापन करना मानव की प्रगति का मूल मंत्र है। अनुशासन रखने से मानव की सारी शक्तियां केंद्रित हो जाती है और समय का सदुपयोग होता है, क्योंकि इधर उधर के सोच विचार से समय नष्ट होता है। पारिवारिक, सामाजिक और विद्यार्थी जीवन में अनुशासन बहुत महत्वपूर्ण होता है। जीवन में अनुशासन का पालन करने से हम कोई भी लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। जिस देश के नागरिक अनुशासित है, वह देश हर क्षेत्र में प्रगति के पथ पर आगे बढ़ता रहता है। विद्यार्थी जीवन में हमेशा अनुशासन में रहना चाहिए। अनुशासन भी एक प्रकार की विद्या है। अपनी दिनचर्या, रहन सहन, सोच विचार और अपने समस्त व्यवहार को व्यवस्थित करना ही अनुशासन है। अनुशासन का गुण बचपन में ही ग्रहण किया जाना चाहिए। जीवन की प्रथम पाठशाला अनुशासन ही है। पढ़ाई करते समय अनुशासन का पालन करने से विद्यार्थी अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होते हैं। गांधी जी के जीवन में अनुशासन का बहुत महत्व था। अपने हर कार्य और दिनचर्या में गांधी जी अनुशासन का कठोरता से पालन करते थे। अगर हम अपने जीवन में नियमों का पालन नहीं करते हैं तो हमारा जीवन कष्टमय हो जाता है। प्रकृति अनुशासन सीखने का सबसे बड़ा आदर्श उदाहरण है। सूरज हमेशा अपने नियमित समय पर उगता है और नियमित समय पर अस्त हो जाता है। नदियां हमेशा बहती रहती है। मौसम नियमित समय पर आते हैं और चले जाते हैं। अगर प्रकृति अपने कार्य नियमित रूप से ना करे तो मानव जाति का विनाश हो जाएगा। इसी प्रकार अगर हम अपने जीवन में अनुशासन का पालन नहीं करते हैं तो हमारा पतन भी निश्चित हो जाएगा। जीवन में अनुशासन ही हमारा भविष्य निर्धारित करता है। अनुशासन की राह थोड़ी कठिन जरूरी होती है, परंतु हम राह पर चलने के बाद मिलने वाला फल बहुत मीठा होते होता है।
अनुशासन ही वह उत्तम मार्ग है, जो हमें जीवन में आकाश की बुलंदियों को छूने में बहुत मदद करता है। अनुशासन का पालन करने से जीवन में बहुत लाभ मिलते हैं। जैसे हम तनाव मुक्त रहते हैं, हर काम व्यवस्थित ढंग से होता है, हम समय का सदुपयोग कर पाते हैं और हमारा जीवन खुशहाल हो जाता है। आज का विषय संपन्न हुआ।